हेलो दोस्तों तो आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ Bajaj Electric Auto का Price, इस क्या इसका Price आपको देखने को मिलने वाला है। और दोस्तों कब आपको जो आपकी सिटीज़ हैं, जैसे कि मेरे को काफ़ी सारे कमेंट्स आ रहे थे कि मध्य प्रदेश, कर्नाटका, दिल्ली, जम्मू, असम और यूपी बिहार में कब लॉन्च होगा, तो दोस्तों आपको सब बताने वाला हूं कि ये कब तक आपको आपके नियर के शोरूम में देखने को मिलेगा। तो आप वीडियो में बने रहें और अगर आप चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें।
और अगर आप भी ये बजाज का Electric Auto लेना चाहते हैं तो प्लीज़ जल्दी से आप वीडियो को लाइक कर दें और कमेंट सेक्शन में मुझे बता दें कि आप इस सिटी में इसको लेना चाहते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो सबसे पहले बात करते हैं इसके कुछ की specification की कि क्या क्या आपको इसमें कमाल का देखने को मिलता है बाकी के Electric Auto के कंपेयर में। तो दोस्तों सबसे पहले आपको इसमें 8.9 किलोवाट की बैटरी दी गई है जो आपको 178 किलोमीटर की रेंज देती है, जो कि दोस्तों सबसे ज़्यादा रेंज आपको इसी Electric Auto में दी गई है। इतनी रेंज आपको किसी भी Electric Auto में इंडिया में नहीं देखने को मिलेगी। तो बजाज ने इसमें बढ़िया काम करा है, आपको जो रेंज की टेंशन होती थी वो बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है। तो माइलेज आप इसमें से अच्छी निकाल सकते हैं। दिन में सिर्फ आप शायद एक बार भी चार्ज करेंगे तो 178 किलोमीटर काफ़ी ज़्यादा है, आप इजीली इसको चला सकते हैं। अब बात करते हैं मेन चीज़ की, जो है चार्जिंग का टाइम, जिसका मेन लफड़ा रहता है Electric Auto में। तो दोस्तों चार्जिंग टाइम आपको इसमें देखने को मिलता है चार घंटे तीस मिनट का। तो मतलब ये है अगर आप इसको फुल चार्ज करना चाहते हैं तो आपको ये लगभग साढ़े चार घंटे लगेंगे, और अगर आप इसको सिर्फ अस्सी परसेंट चार्ज करना चाहते हैं तो तीन घंटे में आप इसको अस्सी परसेंट चार्ज कर सकते हैं। फास्ट चार्जिंग दोस्तों आपको इसमें दी गई है और चार्जर इसका ऑन बोर्ड है,
तो आपको चार्जर भी साथ रखने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। और अगर बात करूँ स्पीड की,
तो इसमें आपको 45 किलोमीटर की टॉप स्पीड दी गई है। और अगर आप इसको इको मोड पे चलाते हैं तो उसमें आपको 40 की स्पीड देखने को मिलेगी। तो जो इसके कंपेयर के हैं जैसे पियाजो Electric Auto और महिंद्रा का, तो उनके कंपेयर में स्पीड में आपको इसमें पाँच किलोमीटर कम देखने को मिलेगी। उसमें लगभग आपको 50 टू 55 की स्पीड मिल जाती है। तो यही आपको इसमें एक तो डिफरेंस देखने को मिल जाएगा। और अगर बात करूं इसमें टायर साइज़ की, तो इसमें आपको 12 इंच के टायर साइज़ दिए गए हैं जो कि ट्यूबलेस टायर्स हैं। तो पंचर की टेंशन आपकी बिल्कुल ख़त्म कर दी है बजाज ने। बाकी दोस्तों अगर बात करूं वारंटी की कि कितनी वारंटी आपको इसमें देखने को मिलेगी इस Electric Auto में, तो आपको 36 मंथ की और अस्सी हज़ार किलोमीटर की इसमें वारंटी देखने को मिलेगी। तो इन दोनों में से जो सबसे कम होगा, जैसे कि छत्तीस मंथ हो गए या अस्सी हज़ार किलोमीटर हो गए, तो उस पर आपको वारंटी मिल जाएगी। और दोस्तों आपको इसमें हिल होल्ड असिस्ट भी दिया गया है। तो ऐसे कई सारे कमाल कमाल के फीचर्स आपको इस बजाज के Electric Auto में देखने को मिलते हैं। तो अब बात कर लेते हैं इसके Price की, जिसका आप काफ़ी टाइम से वेट कर रहे थे। तो दोस्तों सिर्फ अभी ये आगरा की सिटी में ही लॉन्च हुआ है और वहाँ पर जो इसका एक्स शोरूम Price है वो है तीन लाख छः हज़ार पाँच सौ पचास। तो दोस्तों ये था इसका एक्स शोरूम प्राइस आगरा की सिटी में। और बाकी अब मैं आपको बता देता हूँ जो आपकी सिटीज़ हैं उनमें ये कब लॉन्च होगा। तो जैसे सबसे पहले बात कर लेते हैं मध्य प्रदेश की। तो दोस्तों मध्य प्रदेश में आपको ये Electric Auto लगभग दो से तीन महीने के बीच में देखने को मिल जाएगा। और अगर बात करूँ जम्मू की, तो जम्मू में दोस्तों अभी टाइम लगेगा इसको, तो लगभग वहाँ पर आपको ये पाँच से छः महीने लग जाएंगे वहाँ पर आने में, और उससे ज़्यादा भी जम्मू में लग सकते हैं। बाकी अगर बात करूँ असम की, तो असम में भी टाइम लगेगा इसको आने में, तो वहाँ पर भी लगभग चार से पाँच मंथ आप लेके चलो कि इतना टाइम तो लगेगा इसको लॉन्च होने में। बाकी जैसे बिहार हो गया, राजस्थान हो गया, तो वहाँ पर आपको ये जल्दी देखने को मिल सकता है। तो लगभग आपको दो से तीन महीने में ये जल्दी ही देखने को मिलेगा। और जैसे ही जो दिल्ली जैसी मेट्रो सिटीज़ हैं उनमें ये जल्दी एक या दो महीने में आपको इसका लॉन्च देखने को मिल जाएगा। अभी दोस्तों बजाज ने सिर्फ इसको आगरा में ही लॉन्च करा है, अब इसकी प्रॉपर टेस्टिंग होएगी, जब इसको लोग परचेस करेंगे तो इसका एक्चुअल जो माइलेज है पता लगेगी कि असली रोड पर इसकी कितनी माइलेज निकल के आती है। तो अभी सिर्फ वहीं पे इसको लॉन्च करा गया है। बाकी दोस्तों अगर आप और जानकारी चाहते हैं तो कमेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.